Hello प्यारे बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास फिफ्थ के सब्जेक्ट मैथमेटिक्स के वीक नंबर 4 की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे जो कि EDMC के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस वर्कशीट में टॉपिक है इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग एंगल्स। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है mark all the angles in the given figures. बच्चों यहाँ पर जो फिगर्स दी गई हैं इनमें हमें एंगल्स को मार्क करना है कि कहाँ कहाँ पर एंगल्स बन रहे हैं। तो बच्चों एंगल कब बनता है? जब दो लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती हैं तब एंगल बनता है। तो यहाँ पर देखेंगे लाइन कहाँ कहाँ पर इंटरसेक्ट कर रही हैं तो वहाँ पर एंगल बनेगा। जैसे कि यहाँ पर टू लाइन्स देखिए यहाँ पर इंटरसेक्ट कर रही हैं तो एंगल बन रहा है, यहाँ पर भी यहाँ पर इंटरसेक्ट हो रहा है तो यहाँ पर एंगल बन रहा है। इसी तरीके से अब बच्चों इस आकृति में देखेंगे यहाँ पर टू लाइंस जो है वो इंटरसेक्ट कर रही हैं, it means ये स्ट्रेट लाइंस हैं तो यहाँ पर कौन सा एंगल बन रहा है? Right angle. इसी तरीके से आप फाइंड आउट कर सकते हैं कि कहाँ कहाँ पर कौन कौन सा एंगल बन रहा है। अब है question 2, identify the angles in the given figure. दी गई फिगर में बच्चों आपको यहाँ पर एंगल्स को आइडेंटिफाई करना है and then fill in the blanks, और तब ब्लैंक्स को फिल करना है। नंबर ऑफ राइट एंगल्स। अब बच्चों यहाँ पर राइट एंगल्स की हमें संख्या बतानी है। तो राइट एंगल कब बनता है? जब टू स्ट्रेट लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती है। तो यहाँ पर देखिए स्ट्रेट लाइन है ये और ये भी स्ट्रेट लाइन्स हैं। अब यहाँ पर ये एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही है, it means 3 इधर हैं और 3 इधर हैं। It means जो राइट एंगल्स उनकी संख्या कितनी है? 6। Number of angles less than right angle. अब बच्चों हमें यहाँ पर बताना है कि राइट एंगल से कम एंगल्स की कितनी संख्या है। तो यहाँ पर देखिए बच्चों ये टू लाइंस एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हैं, इधर भी कर रही हैं, यहाँ पर, तो यहाँ पर एंगल बन रहा है। तो यहाँ पर 1 2 3 4 5 6 7 8 and 1 complete. It means angles की कितनी संख्या है? 9। Next is number of angles more than right angle. अब बच्चों यहाँ पर बताना है कि राइट एंगल से ज़्यादा कितने एंगल्स हैं यहाँ। तो बच्चों जब हम इस फिगर को अपोजिट करके देखेंगे, उल्टा करके देखेंगे, तो यहाँ पर देखेंगे कि ये टू लाइंस जो हैं एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हैं। It means ये जो है राइट एंगल से ज़्यादा हैं, तो ये कौन सा एंगल बना रही हैं? ऑब्ट्यूस एंगल बना रही हैं। तो कितने हैं यहाँ पर? 1 2 3 एंड 4। तो more than right angles, right angle से ज़्यादा एंगल है 4। Next question is observe the marked angles in the given picture. दी गई पिक्चर में मार्क्ड एंगल्स को देखिए and put right in the appropriate column, और जो सही कॉलम है उसमें सही का निशान लगाइए। फर्स्ट है सीजर। सीजर में बच्चों देखिए यहाँ पर कौन सा एंगल बन रहा है, यहाँ पर है less than right angle. It means ये राइट एंगल से कम एंगल बन रहा है, तो हम किस कॉलम में लगाएंगे राइट का निशान, less than right angle. Next है बच्चों यहाँ पर देखिए कौन सा एंगल बन रहा है, ये राइट एंगल बन रहा है, तो यहाँ पर लगाएंगे हम निशान। उसके बाद है काइट। काइट में बच्चों कौन सा एंगल बन रहा है, तो यहाँ पर देखेंगे सभी ये जो टू लाइन है स्ट्रेट है, एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही है, it means ये राइट एंगल है। नेक्स्ट है बच्चों यहाँ पर ये कौन सा एंगल है, ये भी राइट एंगल है। नेक्स्ट में यहाँ देखेंगे बच्चों ये जो टू लाइंस हैं जो इंटरसेक्ट कर रही हैं बट बहुत ज़्यादा फैली हुई हैं, तो कौन सा एंगल बन रहा है, यहाँ पर ये बच्चों ऑब्ट्यूज एंगल बन रहा है, तो यहाँ पर राइट का निशान लगाएंगे। क्वेश्चन 4 है draw the hands of clock making. यहाँ पर क्लॉक बनाकर हैंड्स को ड्रॉ करना है। An angle less than right angle, एक एंगल जो कि राइट एंगल से कम हो, तो कब बनेगा क्लॉक में, जब वन जो हैंड है वो 3 पर होगा और दूसरा हैंड यहाँ पर किसी पर भी हो 12 से आगे, तब हमारा राइट एंगल से कम एंगल बनेगा। नेक्स्ट है a right angle. Right angle कब बनता है, जब टू स्ट्रेट लाइंस एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती हैं, तो यहाँ पर वन जो हैंड है वो 12 पर है और दूसरा हैंड 3 पर है, तो कौन सा एंगल बन रहा है, राइट एंगल। नेक्स्ट है an angle more than right angle. तो बच्चों यहाँ पर हमें एक एंगल बनाना है जो राइट एंगल से ज़्यादा हो, तो बच्चों एक जो हैंड है वो 3 पर है और दूसरा हैंड 10 और 11 के बीच में, it means ये राइट एंगल से ज़्यादा है, कौन सा एंगल है, ऑब्ट्यूज एंगल है। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.